खतरा यह कि अब चुनाव महज रस्म अदायगी होगी। ये इस्तीफा देते हुए बोला गया कि ये रस्म अदायगी होगी, यानी अगर गांधी परिवार चुन के नहीं आएगा तो चुनावी रस्म अदायगी है।
देखिए, मैं ये कहना चाहूंगा कि जहां पर गांधी परिवार के लोगों का चुनाव आज से नहीं, ये 70-75 सालों से रस्म अदायगी होता रहा। ये बताइए, गांधी परिवार का एक व्यक्ति बताइए जो पहली बार सीधे जनता के द्वारा चुन के आया हो, इंक्लूडिंग जवाहरलाल नेहरू जी। सीडब्ल्यूसी की बात की गई, सीडब्ल्यूसी किसको चाहती थी? सरदार पटेल को। रस्म अदायगी हुई केवल चुनाव की और बना दिए गए नेहरू जी। इंदिरा जी कैसे बनी?
और इस बारी जी
इंडिकेट सिंडिकेट से चुनाव लड़के नहीं आई, बाद में चुनाव जीती। राजीव गांधी जी कैसे बने? इंदिरा जी की दुखद मृत्यु के बाद सहानुभूति लहर की अनुकंपा नियुक्ति से बने, चुनाव बाद में जीत के आए। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, जिन्होंने रस्म अदायगी की बात कही वही आज ये बात कहें। और सुनिए, आचार्य जी की बात में भी उसका जवाब है। अरे भाई, आप कह रहे हैं वादे, क्या किया? अभी अभी जनता ने जनादेश दिया है, उसके बाद आप ये बोल रहे हैं तो जनता के जनादेश का सीधा अपमान कर रहे हैं। इसका अर्थ हुआ चुनाव, जनादेश, लोकतंत्र में किसी की आस्था कैसे हो सकती है जब जबकि सुनिए, मैं संविधान की भी बात,
वो तो राहुल गांधी ने तो आस्था दिखा दी लोकतंत्र के अंदर, बोला बोला नहीं नहीं इसी अभी राहुल गांधी ने इसी अपने रेजिग्नेशन लेटर के अंदर बोला कि मैं मानता हूं मेरी मेरी नेतृत्व में हार हुई है, लेकिन नीचे लिखा कि मैं अकेला ही लड़ाई लड़ रहा था। भैया अगर आप अकेले लड़ाई लड़ रहे थे, आपके नेता आपके साथ नहीं थे, तो जनता कैसे आपके साथ होती और फिर सिस्टम कैसे जिम्मेदार होता? शहजाद पूनावाला और Sudhanshu Trivedi, एक सेकंड एक सेकंड, शहजाद पूनावाला और Sudhanshu Trivedi, आप दोनों से सवाल है, आप आप लोग राहुल गांधी के नाम का लड्डू अपने हाथ में रखते थे, वो लड्डू आपसे छिटक गया है, कहीं दुख इसका तो नहीं है?
उन्होंने अच्छी बात कही।
शिवराज सिंह चौहान कह रहे हैं कि राहुल गांधी कांग्रेस को निपटा के खुद कहां भाग गए हैं, कहां भाग रहे हैं? आप चाहते हैं राहुल गांधी रहे, जैसा असीम वकार ने बोला वो आपके स्टार प्रचारक है,
सिर्फ एक बात कहना चाहूंगा, जो सत्ता में रहे और जब उनकी आंख की कनखी के इशारे पर सत्ता चल रही थी तो अध्यादेश फाड़ रहे थे, फिर विपक्ष में रहे तो आपने दिखाया आंख मार रहे थे, अभी जब राष्ट्रपति का अभिभाषण चल रहा था तो मोबाइल देख रहे थे, और पिछले समय में सदन के हर सत्र के समाप्त होने के बाद फुर्र से विदेश चले जाते थे और अंतर्ध्यान हो जाते थे।
तो फोन से फोन पे,
तो ना हमने किसी को भगाया, ना हमने किसी को कुछ कराया, जो कुछ है भैया उन्होंने कहा था ना चुनाव से पहले कि उन्होंने, एक मिनट में एक सिर्फ बात कहना चाहता हूं, उन्होंने चुनाव से पहले एक ट्वीट किया था मोदी जी के बारे में, मोदी जी चंद दिनों की बात है और उसके बाद कर्म आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, कर्मा इज अवेटिंग.
पर आपके हाथ का लड्डू निकल रहा है, सवाल मेरा यह भी है सर। जी
और आज देखिए कर्म उस रूप में सामने आए हैं भैया, कोई लाख करे चतुराई, कर्म का लेख मिटे न रे भाई।
सुधांशु जी।
जी।